गुड मॉर्निंग किड्स कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। किड्स आज की क्लास में मैम आपके लिए एक न्यू एक्टिविटी लेकर आई हैं। आपको पता है, मैम के पास एक एनिमल है तो आप जरा उसे आइडेंटिफाई कीजिए। ये देखिए करेक्ट ये है डॉल्फिन। और डॉल्फिन कहाँ रहती है? पानी में। डॉल्फिन भी एक फ़िश होती है। तो किड्स आज की क्लास में हम पेपर फिशेस बनाएँगे और उन पेपर फिशेस को हम अपने एक्वेरियम में पेस्ट भी करेंगे। तो आइए हम सब मिलकर पेपर फिशेस बनाते हैं। ये देखिए किड्स, आज हम काला पेपर की हेल्प से कुछ इस तरह के फिशेस बनाएँगे और फिशेस को हम एक्वेरियम में पेस्ट भी करेंगे। ये मैम के पास एक एक्वेरियम की पिक्चर है। यहाँ हम अपनी कलरफुल फिशेस को इस तरीके से पेस्ट करेंगे और क्रियॉन्स की हेल्प से इस जगह पर हम ब्लू कलर करेंगे। तो किड्स आइए हम सब देखते हैं हमें कलरफुल फिशेस बनाने के लिए कौन कौन सी चीज़ें चाहिए। पेपर फिशेस बनाने के लिए हमें चाहिए colourful papers, Fevicol, black marker, crayons colour for colouring and scissor. Scissor का यूज़ किड्स आप सब मम्मी पापा की हेल्प से करेंगे। सबसे पहले हम एक स्क्वायर पेपर लेंगे और उसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये हमारे पास एक ट्रायंगल शेप बन गई है। अब हम इसे बीच में से कट कर लेंगे। इसे कट करने के बाद हम इसे एक बार फिर से फोल्ड करेंगे इस तरह से। और अब हमारे पास ये एक छोटा ट्रायंगल बन गया है। अब हम बीच में से इसे एक बार फिर से कट कर लेंगे। ये देखिए, अब हमारे पास ये एक बड़ा ट्रायंगल है। अब हम फ़िश की टेल के लिए एक छोटा ट्रायंगल काटेंगे। इसके लिए हमने ये दूसरे कलर का पेपर लिया है और यहाँ से हमने इसे इस तरीके से एक फोल्ड करना है और ये एक छोटे से ट्रायंगल की शेप आपको दिखेगी और इसे हम कट कर लेंगे।
इस तरह से। तो अब मेरे पास एक छोटा ट्रायंगल है और एक बड़ा ट्रायंगल है। इस छोटे ट्रायंगल को मैं इस बड़े ट्रायंगल पर इस तरह से पेस्ट कर दूँगी with the help of Fevicol. ये देखिए, ये बन गई फ़िश की टेल। और अब मैं ब्लैक मार्कर की हेल्प से इसकी आई ड्रॉ कर दूँगी। तो इस तरह से ये मेरी फ़िश बनके रेडी हो गई है। हम अपने एक्वेरियम में टू फिशेस पेस्ट करेंगे। तो इसी तरह से किड्स हम एक छोटी फ़िश और बनाएँगे। ये देखिए किड्स, अब मैंने दूसरे कलर का पेपर लिया है और इसमें से मैंने एक छोटा ट्रायंगल कट कर लिया है और मैंने ग्रीन कलर के पेपर में से भी एक छोटा ट्रायंगल कट कर लिया है। अब मैम के पास यहाँ टू ट्रायंगल्स हो गए हैं। अब हम इस ग्रीन कलर के ट्रायंगल पर फेविकॉल लगाएँगे इस तरह से और इसे इस येलो कलर के ट्रायंगल पर इस तरह से पेस्ट कर देंगे और हम ब्लैक मार्कर की हेल्प से इसकी आई ड्रॉ कर देंगे। ये देखिए, ये हमारी एक छोटी फ़िश भी बनके रेडी हो गई है। ये देखिए किड्स, हमने टू फिशेस बना लिए हैं, वन ग्रीन कलर की और वन येलो कलर की। अब हम इन टू फिशेस को अपने एक्वेरियम में पेस्ट करेंगे। ये मैम के पास एक्वेरियम है, इसमें हम अपनी फिशेस को पेस्ट करेंगे इस तरह से। सबसे पहले हम फेविकॉल लेंगे और फेविकॉल की हेल्प से इसे पेस्ट करेंगे। ये देखिए, ये मैंने अपनी फ़िश को पेस्ट कर दिया है। अब मैं अपनी छोटी वाली फ़िश को भी पेस्ट करूँगी। फेविकॉल का यूज़ हमें ज़्यादा नहीं करना है, बस थोड़ा ही लगाना है। और इस तरह से मैंने इसे भी पेस्ट कर दिया है। तो इस तरह से ये दोनों फिशेस पेस्ट हो गई हैं। अब हम ब्लू कलर लेंगे और यहाँ ब्लू कलर करेंगे। ये देखिए किड्स, यहाँ मैम के पास क्रेयॉन्स का बॉक्स है। यहाँ से मैम ने ये ब्लू कलर लिया है और इस ब्लू कलर की हेल्प से अब मैम यहाँ कलर करेंगी। हमें स्लोली स्लोली कलर करना है और बिल्कुल भी बाहर नहीं निकालना है इस तरह से।
ये देखिए मैम ये कलर कर रही हैं। इस तरह से आपको ब्लू कलर करना है और बिल्कुल भी बाहर नहीं निकालना है। और इस तरह से ये हमने सब जगह अच्छे से ब्लू कलर कर लिया है। ये देखिए, और हमारा एक्वेरियम बनकर रेडी हो गया है। देख रहे हैं आप सब किड्स, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो किड्स, आप सबको भी ये पेपर फिशेस बनानी है और अपने अपने एक्वेरियम में पेस्ट करके इसकी फ़ोटो ग्रुप पर मैम के साथ शेयर करनी है। और नेक्स्ट टाइम हम दूसरी एक्टिविटी के साथ मिलेंगे। Till then bye bye.